हेलो फ्रेंड्स, आज बनाने जा रही हूँ इडली। इसको हम दाल चावल से नहीं बनाएंगे, इसको हम murmura से बना के तैयार करेंगे। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और बहुत ही झटपट बन के तैयार हो जाते। एक बार बनाओगे तो बार बार बनाना चाहोगे। ये बहुत ही स्पंजी इडली बन के तैयार होती है। इसके साथ डिप करके खाने वाली चटनी की रेसिपी में मैं आगे बताऊँगी, तो इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। इसको बनाने के लिए हम लोग murmura लेंगे। murmura किसी भी मार्केट में इजीली मिल जाते हैं, तो इस मुरमुरे की इडली को ट्राई करके ज़रूर देखना, सभी को बहुत पसंद आएगा। इसको बनाने के लिए मैंने दो कप murmura लिए। आप अपनी क्वांटिटी घटा घटा बढ़ा सकते हैं। मैंने चार लोगों के लिए दो कप murmura लिए हैं। बहुत ही टेस्टी लगती है, तो एक बार इसको बनाना ज़रूर। मैं इस murmura को अच्छे से इसको धोना है, दो बार अच्छे से धो लीजिए। फिर अच्छे से धोने के बाद इसको साइड में आधी गिलास पानी डाल के रख देना ताकि ये सॉफ्ट होकर तैयार हो जाए। अच्छे से सॉफ्ट होने के बाद इसको हम लोग ग्राइंड करेंगे। फिर इसको सॉफ्ट होते तक हम लोग चलो अलग से बैटर बना के तैयार करते हैं। तो एक बाउल लेना है, मैंने एक कप उसमें सूजी डाले, आधी कप दही, आधी कप पानी डाल के इस इन दोनों को अच्छे से मिला लीजिए। सूजी और दही से इडली बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होती है। अच्छे से मिलाना है और इसको पाँच मिनट के लिए साइड में रख दीजिए ताकि सूजी भी सॉफ्ट होके तैयार हो जाए। इधर हमारा murmura भी सॉफ्ट होके तैयार हो गया है, तो चलो इसको ग्राइंड करते हैं। मिक्सर जार लेना है, murmura को डाल दीजिए और इसको हम लोग ग्राइंड कर लेना है। बारीक पेस्ट इसका बना के तैयार कर लीजिए। थोड़ा सा पानी डाल के इस तरह से इसको पेस्ट बना के तैयार कर लीजिए। इधर सूजी भी फूल के तैयार हो गया है और जो हम लोग murmura का पेस्ट बना के रखे थे ना, उसको सूजी में इस तरह से डाल दीजिए। अच्छे से इसको मिलाइए और थोड़ा सा इसमें पानी भी डाल देना है। दोनों को अच्छे से मिलाने के बाद अच्छे से मिलाने के बाद इसमें एक चम्मच मैंने नमक डाले। नमक अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं। और फिर अच्छे से मिला लीजिए। फिर मैंने एक चम्मच इसमें इनो सॉल्ट डाले। इनो सॉल्ट से हमारे इडली बहुत ही स्पंजी बन के तैयार होते हैं, जो खाने में बहुत ही अच्छी लगेगी। तो इस तरह से अच्छे से मिलाइए। हम लोग इसको इडली स्टैंड में नहीं बनाएंगे, इसको हम लोग कटोरी में बना के तैयार करेंगे। आप चाहो तो इडली स्टैंड में भी इसको तैयार कर सकते हैं। मैंने इस तरह से कटोरी में तेल लगा के रख बैटर को दो दो चम्मच इस कटोरी में डाल दीजिए। फिर इसको हम लोग स्टीम करेंगे। इस तरह से तैयार होने के बाद कढ़ाई लीजिए, उसमें पानी उबलने के लिए चढ़ा दीजिए और कटोरी को इस तरह से रख देना है और दस मिनट के लिए स्टीम कर लेना है। इसमें दस मिनट में स्टीम होके तैयार हो जाता है। एक इसकी स्टीम होते तक चलो हम लोग चटनी बना के तैयार करते हैं। तो एक पैन लेना, उसमें एक चम्मच तेल डालिए, उसमें एक चम्मच राई डालिए, लाल मिर्च डाल दीजिए दो, और एक चम्मच मैंने उड़द दाल डाले हैं, एक चम्मच इसमें चना दाल डाल दीजिए। फिर थोड़ा सा मिला लीजिए। फिर इसमें कड़ी पत्ता डाल दीजिए और अच्छे से थोड़ा सा मिला लीजिए। चना दाल और उड़द दाल जो डाले हैं ना, वो थोड़ा सा पक जाना चाहिए। फिर मैंने दो चम्मच इसमें फली डाले हैं। फली डालने से चटनी बहुत ही टेस्टी लगती है। तो इस तरह से फली को भी एक से दो मिनट रोस्ट कर लीजिए। फिर दो टमाटर को इस तरह से कट करके डाल दीजिए।
और स्वादानुसार इसमें नमक डाल देना है। बहुत ही टेस्टी ये चटनी बनके तैयार होती, तो एक बार इसको ट्राई करना, सभी को बहुत पसंद आएगा। इस तरह से नमक डालने से टमाटर हमारा जल्दी सॉफ्ट होके तैयार हो जाएगा। और फिर इसमें एक चम्मच मैंने कश्मीरी लाल मिर्च डाले थोड़ा सा कलर के लिए। इस तरह से मिर्ची डाल दीजिए और टमाटर सॉफ्ट होने के बाद दो से तीन मिनट भून लीजिए इस तरह से। फिर इसको ठंडा कीजिए और मिक्सर जार में इसको ग्राइंड कर लेना है। इस तरह से मैंने चटनी बना के तैयार कर लिया। फिर इसको तड़का लगाएंगे। तड़का लगाने के लिए तड़का पे लेना है, उसमें तेल गरम कर दिया है मैंने। आधी छोटी चम्मच राई डालिए, आधी छोटी चम्मच इसमें चना दाल डालिए, आधी छोटी चम्मच इसमें उड़द दाल डालिए और कड़ी पत्ता डाल दीजिए। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। इस तरह से आप इसको तड़का लगा के तैयार कर सकते। थोड़ा सा कलर चेंज होने के बाद जो चटनी बना के रखे हैं ना उसमें डाल दीजिए और तैयार है टेस्टी चटनी जो खाने में बहुत ही अच्छी लगती है। इधर हमारा इडली भी तैयार हो गया। इस तरह से इडली को चम्मच या चाकू की सहायता से बहुत ही आसानी से आप निकाल के तैयार कर सकते हैं। बहुत ही इजीली ये निकल जाता है। बहुत ही स्पंजी हमारी इडली बनके तैयार हुई है। तो इस मुरमुरी की इडली को ट्राई करना सभी को बहुत पसंद है। वीडियो कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। इसी तरह नए नए वीडियो के लिए मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। इसको बच्चों के लंच बॉक्स में भी दिया जा सकता है और कभी भी खाने का मन हो झटपट इडली इस तरह से आप बना के तैयार कर सकते हैं।